कुलेजें इन सी high-level language, low-level language, translator, preprocessor, syntax of Mushar tie, valuable, data type, input and output, selection, loop and functions यह तमाम च्चेशने आच हमका इसाओ करने माले हैम तो जाने सबसे पहले introduction के बात की जाए, सीजगीज का introduction है , यह क्या है ? Dannyiddag identity की team नीज सी लेप सेधीं को introduced करवाया था जिसका मक्सद क्या था, कि हम computer को कुछ हदायात देकर उससे अपनी मर्जी के program करवाएं, उससे अपनी मर्जी के काम करवाएं तो इस हवाले से C language को introduce करवाया गया C language जैसे ही आई, इसके उपर काम होना शुरू हो गया, इसके अंदर implement होना शुरू हो गया इसके अंदर मजीद काम बहतरी लाने के लिए जो है, जो team work कर रही थी बेसिकरी जो बहां introduction की बात करती हैं, तो C language को समझने से पहले आप ये समझ दें कि C language एक high level language है, ऐसी language जो इनसानों के नस्दीक होती है और computer से दूर होती है, जिसे इनसान समझ सकते हैं, लेकिं computer समझ से नहीं सकता तो सबसे पहले हम बात करते हैं computer language की, कि computer language क्या होता है C language की depth में जाने से पहले computer language के बारे में देखती है देखें, computer जो होता है आपके पास वो एक ऐसा आला है जिसे समझना, जिसको समझाना मुश्किल है उसे हम कुछ ना कुछ हदाया देती हैं, वो उसके उपर process करता है, उसे समझता है, फिर उसके मताबिक बैसे react करता है आज आपके पास बहुत सारे रिबोर्ट इस वकर बन चुके हैं, 2020 जादा है, तो बहुत सारे रिबोर्ट आपके सामने हैं, वो रिबोर्ट को हम कर क्या रहे हैं, क्या रिबोर्ट को हम कह रहे हैं क्या आप ये काम करों, नहीं, रिबोर्ट को हम हदायात देती हैं, course की सूरत यानि कि हम उन्हें हदाया देती हैं वैसे ही हमें काम करके दिखाती हैं तो यह languages इसलिए बनी के computer से अपनी मर्जी के काम करवाय जाए Computer language किसलिए बनाई गई ? ताकि computer को समझाया जा सके और उससे अपनी मर्जी का काम लिया जा सके अब थो computer की जबन है वो आपके पास binary language communication binary language binary language क्या होती है binary language का मतलब जो 0 या 1 की फासर होती है कैसे मतलब ये कि हमने computer को दिया 44 अब 44 को हम यानि इंसान समझ लेता है लेकिं computer understand नहीं कर पाता 44 computer के पास आया 44 को computer कब में क्या आदिया है वो इसको न बाइड करती है अब मैं इसके जुआन मेंilateral कर रहा हूं कुंप्यों की जुआन की जबान की कि dość है किआ थे को आपके पास में तो आपके बनेि आपके पास 2 9 है 60 है फίल कमाथ है झालब करता है कि ऋर्फ जोब यह अपसें नह hostage 2, 5, 10 1 बचा, ठीक है 2, 2, 4 ठीक है 1 बचा और इसके बाद आपके पास 2 एकम, 2 और ये 0 अब इसको हम राइडाउं कर देते हैं इस तरहां से, इसी तर्वीब से पहले आपके पास 1 आया फिर 0, फिर 1, फिर 1 फिर 0, फिर 0 अब यह जो हमने लिखा है यह कंप्यूटर की जुबान में 44 है इसे कंप्यूटर 44 समझेता हूँ तो यहां से एक बात जो हमारे सामने आई वो यह आई कि कंप्यूटर की एक अपनी जुबान है जिसे हम binary language कहते हैं अगर हम कुछ भी देते हैं उसको पहले वो अपनी जुबान में convert करता है फिर वो उसको समझता है उसके मताबिक वो कुछ ना कुछ रियक्ट करता है ठीक हो गया तो यह तो थी computer language अब जैसे के मैंने कहा कि C language एक high level language है आप चुब हम बात करने जा रहे हैं कि high level language की high level language की आप है आपके पास इंसानों के नजदीक होती है near to human ज़र देख लीचे नेर to human for from computer कंप्यूटर से दूर होती है अब जैसे मैंने भी यह सारा कुछ लिख रहे हैं हमारी जुबान है यह basically क्या है हमारी जुबान है हम इसे समझ लेते हैं अब क्या लिखा हूँ है मुझे पता जल है exactly लेकिन अगर मैं है इसकी बजाय यह लिख दूर आप ज्यादा से ज़ाता है इसको गिंती के कुछ words समझेंगे लेकिन इसके पीछे computer की अपनी तर्म होगी computer इसको कुछ और समझेगा हम किसे कुछ और समझ रहेंगे लेकिन computer से कुछ और समझेगा तो computer यह जो हमारी नस्दीक होती है computer से दूर होती है अब computer के नस्दीक लाने के लिए क्या करना पड़ेगा उसे convert करना पड़ेगा जैसे मैंने 44 को convert करके क्या प्युनाया binary language भी हो गया परशानी तो नहीं है कही से अमीद करता समझ आ रही हो अच्छा low level language अब हम बात करते है low level language low level language का मतलब ह जो computer के नस्दीक होती है और इंसानों से दूर होती है अब इसी को देख लेते हैं definition near to computer for from human अब जैसे मैंने अभी ये जो 44 को convert किया था वो जो answer आया था वो क्या था आपके पास low level language वो इंसानों से दूर थी और computer के पास थी जो जो जुबान computer के नस्दीक तरीन होती है उसे हम क्या कहते है low level language का है इसके example ले ले इसकी example में आपके पास binary language है ठीक है और दूसरी आपके पास assembly language है ठीक है binary language जो zero या one की farm होती है और जो assembly language है it is one step higher than low level language इसमें mixing होती है human language भी होती है और साथ में प्लस आपके पास अलापला करे low level language भी होती है human plus low level language ठीक है यानि यह human language भी है और साथ में low level language भी है या high level language भी है साथ में plus आपके पास low level language भी है इसका syntax से तर लिखें तो इस तरह से होता है human, move, ax, zero इस तरह की यह इसके अंदर जो है instructions दी जाती है assembly language को जाती है अब आप कहें के सब high level language की तो आपने को example ही नहीं दी कैसे आपके पास इसकी example में c, c++, c sharp, java ठीक है इस तरह की बहुत सारी languages हैं जो कि क्या हैं आपके पास high level languages हैं ले रहोगा इन्शालाह आपको समझ आ रही होगी कि मैं बहुत ही आसान लख्सों में समझा रहा हूं ठीक है यह मेरे कहने का है क्या क्या तो कि मेभी सम्ट स्टूइंट्स को समझ ना रही हो लेकिन पुशिश कीजिए engage होने की जैसे-जैसे मैं समझा रहा हूं वैसे-वैसे आप समझे किसी किसम का कोई सवाल है आप मीचे comment box में हमसे पूछ सकते हैं Translator अब आगी बात Translator की मैंने बात किरी थी Low Level High Level Language की अब देखी मैंने C Language में कोई ग्रावग्राम लेकिती है मसला यहां पर आया आप computer से समझे का कैसे उसे करेगा Translate क्या करेगा Translate अपनी जुबान भी लेके आएगा जैसे मैंने 44 को टुपे डिवाइड करके उसको एक जुबान में लेके आया था थोड़ासा पीछे जाके देख सकते हैं तो वहां पर आपने देखा कि 44 को मैंने convert कि 2 से convert करके binary form बनाई तो basically जो convert कर रहा है Translate कर रहा है उसे क्या कहते है Translator कहते हैं कितनी टाइप्स 3 थाइप्स नमबर 1 देखिए दर compiler नमबर 2 interpreter और नमबर 3 assembler ठीक हो क्या अब बात करते हैं हम compiler की Translator की टाइप्स Types of Translator compiler क्या होता है compile करना अब यहां करना एक लफज और आएगा यह लाजमी याद रखिए कर compile, compile यह बड़ी दफ़र भीड होना है तो C language में इस लफज के इसको समझने अपने पल्ले बान ले करते हैं ना पल्ले बान ना तो आपने यह पल्ले बान देना क्योंकि यह लफज आपके बार बार इस्तमार होने वाना है compile का मतलब ही होता है high level language से low level language में convert करना क्या करना? high level language को high level language को translate करना या दूसरे लफजों में compile करना या convert करना into low level language ठीक है यह low level language में convert करता है इसे दूसरे लफजों में हम source code भी कहते हैं high level language को source code भी कहते हैं diary language उस पे लिखते चाहिए जीता जीता points या source code भी कहते हैं यह मैं silent में लिकरा हूँ sorry S मतलब source और C से code source code और इस से object code भी कहते हैं ठीक हो कह आप राइट आउन कर ली चीक आपको यह भूले रहा है पहले कहाँ आपके पास source code अप जो compiler है क्या कर रहा है आपके पास इसको convert कर रहा है low-level language में या दूसरे लफ़ों में source code को बना रहा है object code as a whole आप यहां पर यह बास लाग में लिखनी है अगर definition की बात की जाए compiler जो होता है वो आपके पास पूरे प्रोग्राम को as a individual मतलब मुकंब चेक करता है उसके बाद आपके पास अगर कोई error है वो detect करके आपके सामने को दिखा देगा भई यह error है पहले इसे remove करो फिर मैं object code बना कि आपको दूंगा अधर वाइत आप object code नहीं देने वादा या दूसरे लफ़ों में अगर बात करूँ यह पहले एक सारे प्रोग्राम को चेक करेगा पांच सो लैनों को प्रोग्राम है तो आपको पूरी पांच सो लैने चेक करने वादा है पांच सो लैने चेक हो गई उसके बाद क्या करेगा लाइन नबर 202 में गलती है जी लाइन नबर 302 में गलती है जी तो वो आपको डिस्प्ले कराने करा देगा वो डिस्प्ले कराके आपके सामने करतेगा वह यह आपने मिस्टेक की है इसे आप ठीक कर लीजिए इसके बाद वो आपको आपको रिज़र्ट डेदेगा, ठीक है, मतलब मुकंमल प्रोग्राम को उसनी चेक करना है, उसके बाद आपको रिज़र्ट देगा है, तो होपली आपको समझभा रही, ठीक है, तो यह था इसके बाद जो इसका दूसरा बाई है, वह आपके बास इंटरप्रेटर है, क्या है यह अबजेक्ट कोड नहीं बनाता है इसको हार दफा हमें रन करवाना करता है उसमें यह बेनफिट है कि अगर हम एक कोड को रन करवा लेते हैं उसका एक साथ में एक फाइल गॉर बन जेगी जिसे अबजेक्ट कोड केंगे किसी लेक्विच को जब हम रन करेंगे या जब मैंने दूसरे लेक्टर इससे पहले बनायरों हैं आप भी देखिए सकते हैं इसमें हमने वर्किंग करके दिखाईगी चाहिए फिर चाहिए कि वोब अब देखा है कि लोगों को यह समझ आजे हैं कुछ लूगों को ड्राय रं जारा समझ आता है कुछ लोगों को वर्किंग चुर्थ हाथाल में घHeart तिक आप ती करते है इस सांब लिमेशी है लेकिन मसला यहां पर आता है interpreter होई, interpreter जब आपके पास High-Level Language से Low-Level Language में convert करता है, और जैक लिए, और अब्यों सब्सक्राइब करता है, तो फैने एक लाइन को छेक करेगा, फिर दूसरी लाइन को चेक करेगा, अगर दूसरी लाइन में गरती है, तो आपके निसले बादी पर चेक करने के बाद आपको मैंसे डिस्प्ले गवाने का था है, फिक होगे, तो चाहिए, अचा, इसके बाद आ रेते हैं आपके पास, तर नमर पे, असंबलर, असंबलर क्या रादा है? Assembler जैसे के नाम से जाहर है Assembly Language को Low Level Language में करूआट करता है चुँकि ये One Step Higher होता है Low Level Language से उसके बाद High Level Language आती है और इसका Inspire Structure में आया जाए सबसे पहरे नमबर में Low Level Language Low Language उसके बाद Assembly उसके बाद High Level Language आती है ठीक है ये आपके पास One Two Three आप चुकि ये नजदीख है Low Level Language से आप High Assembly Language को जब हम Low Level Language को जुए Convert करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा हमें Compile करने में या उसे Convert करने में ठीक है उसे Translate करने में थोड़ा टाइम लगेगा आई High Level Language है चुकि दूर है तो दूर की चीज़ को ट्रैवल करके इसी चीज़ तक पहुंचना उसमें वकत तो लगता है इसको इदर तक पहुंचने में वकत लगेगा या इसको इसमें Convert होने में वकत लगेगा ठीक हो गया ये तो Concept कर Translator का अब हम बात करने जा रही है Pre-Processor Pre-Processor जैसे के Pre का मतलब क्या हो है पहले प्रसेसर प्रसेस होने से पहले अब हम करने जाए Selectix का Introductions उसे ठोड़ा Detail के साथ जैसे करने लगे हैं तो Pre-Processor हमारे पास वह लाइबरेडी है जिसको हम अपने प्रोग्राम की अंदर शामल करते हैं अब लाइबरेडी के आदर आए प्रशान ही हो नाचान सी बात है लाइबरेडी का मतलब यह है कि कुछ functions C के developer ने पहले से बना के C library language के अंदर रखती है कुछ folder है जिसमें कुछ functions हैं उनको बना के रखती है अगर उस एक function को call करते हैं उसमें कुछ फाइले पड़ी होती है उन फाइलों में कुछ functions define होते हैं ठीक है उन functions की बना कर हम कुछ खास functions को इस्तमाल कर सकते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर ठीक है दुवारा से बात repeat करता हूं यह बात शोटी सी मतलब बिस्टेक लिए लिए वह बात यह थी कि सी लेकल लेक्विज के अंदर कुछ libraries होती है उन libraries में कुछ मक्सूस functions होते हैं define उनको जब हम अपने प्रोग्राम के अंदर include करवाते हैं इस तरीकादार को हम preprocessor directory कहते हैं या preprocessor method कहते हैं इसके लिए हम इस्तमाल करते हैं hash include पर लिखा जाता है अगर इसे नहीं करेंगे तो program run नहीं होने वाला इसके बाद हम इक library लिखते हैं और यह understood सी library है जिसकी बनावाद stdio.h इसके अंदर अब यह जो है आपके पास c tribe c tribe में एक folder बनावा जिसमें stdio का नाम जिसमें 2 functions जो है एक तो है printf और दूसरा है scanf ठीक है printf और scanf इस stdio.h के अंदर define होते हैं अब जब मैं इस library को include करता हूं यानि preprocessor को अपने program में include करता हूं तो मैं इस तहल हो जाता हूं कि इन दो functions को अपने program के अंदर इस्तमाल कर सकता हूं कहीं पर भी जैसे इन जरूर बढ़ती मैं इस्तमाल कर सकता हूं ठीक हो क्या तो यह थी आपके पास preprocessor ठीक है इसके बाद अब हम syntax लिखने जा रहे हैं c language का syntax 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 of c सबसे पहले नमबर पर आपके पास hash include stdo यह जो std है यह आपके पास standard input output library है standard library है दूसरे जब सबसे हम standard library भी कह सकते हैं यह आपके पास standard library है ठीक है पहले हम यह लिखेंगे hash include stdo.h उसके बाद आपके पास wild main यह आपका main function होता है main का मतलब यह है कि जैसे एक काड़ी के अंदर driver होता है बिलकुल इसी तरह program के अंदर यह इसका driver है जिसने program को चलाना है जिसने यह बताना है कि मेरे फोरण बाद जो कुछ लिखा होगा मैं उसे फोरण compile कर दूंगा पासमझा रहे हैं मेरे बाद जो कुछ लिखा होगा उसे मैंने compile करना है यह मेरी responsibility है इसके बाद इसका body portion होता है कैसे कहते है body portion यहाँ पर हम statement लिखते हैं statements क्या होती है set of instructions कुछ हदायात जो हमने computer को देनी है C level language बनी ही इसलिए है कि हम कुछ हदायात लिखे और computer को देनी पर तु यह हमें काम करके दे हमें return में यह चीज़ चाहिए तुमसे यह चीज़ हम expect कर रहे हैं तो यहाँ पर हम वो statement लिखेंगे तो यह बिसी करी आपके पास पूरा क्या है syntax of C level language अगर आप student हैं अगर आपका सवाल आजाता है write down the syntax of C level language आप इतना लिखेंगे चीज़ हो गया चीज़ हो गया अब हम बात करने जाता है variables की यह variable क्या होता है variable that's very important in C level language variable का मतलब होता है change variable हम अपने प्रोग्राम के अंदर इसलिए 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 के अंदर हम कुछ values को store करवा सके यह कुछ जो values आती है उनको जमा करवाने से यह उनका कोई computational result है उसको store करवाने के लिए हम इस्तमाल करते हैं जैसे ही हम variable की बात करते हैं यह जैसे ही हम variable अपने प्रोग्राम के अंदर इस्तमाल करते हैं हमारी memory के अंदर एक डबा होता है, यैसे यह हमानी memory है, computer memory हमने कोई भी variable लिया, जैसे marks, student के marks, यह एक variable है तो variable को हम जब declare करवाते हैं, declare की बात में हम लिएक डिटेयल के साथ करने वाले हैं जैसे ही हम declare करवाते हैं, एक डबा बन जाता है उस नाम का memory की अंदर जिसका नाम क्या है, जो हमें नाम लिखा होगा है, mark, ठीक है, इसे variable कहते हैं यानि कि हम अपनी program के अंदर कुछ values को store करवाने के लिए या उनके computational desserts को store करवाने के लिए, जिस चीज़ को इस्तवाल करते हैं, उसको हम variable बोते हैं अब यहां पर एक चीज़ आ रहती है, variable declaration और variable initialization declaration का मतलब यह होता है, जैसे हम उनकी plot निया लेना हो, तो कहते हैं यह तेरे नाम पर declare हो जुका है अब इसकी मल्कित जो है वो तुम भारी है तो हम क्या कर रहे होती है, उसको declare करने मतलब उसको assign कर देते हैं, उसे दे रहे देंग भी यह आपके हो चुका है बिल्कुल सेंग, जब हम किसी variable की declaration की बात करते हैं तो उसमें दो चीज़े होती है एक तो variable का नाम और उसकी data यह आप रखिए, variable declaration की बात कर बात करें आपके पस data type और दूसरा variable name वी नेम का मतलब variable name और उसके बाद से terminate करना होता है यह जो symbol है इसे terminator बोलते हैं, semicolon को terminator बोलते हैं कि कि जितनी भी statement हम C-level language के अलाब अलाब करें, body में इस्तमाल करेंगे उसके बाद से terminate करेंगे, survive functions को functions को हमने terminate नहीं करना यह ख्याल कीज़ेगा जैसे मैंने अभी बताया data type अब फर्च कर लें, मैं एक data type लेता हूँ marks marks के लिए marks को हमारे पास data type आपके पास दीजी है तो इसको भी discuss कर लेते हैं लेकिन इससे पहले हमारा एक concept है variable initialization उसको हम discuss करने के बाद इंशाला data type के दरफ मुप करते हैं यह तो था किसी variable का data type define करना साथ उसके variable का नाम define करना इसे हम कहते है variable declaration अब इसके बाद initialization की बाद करें variable initialization की उसमें एक चीज़ पहर add कर दें वो है value data type दूसरी variable का नाम और साथ variable की value assignment operator इस्वाल करते हुए variable की value assign कर देना उसे हम कहते हैं variable initialization देख लिए जिए इसके बाद आपके पास variable name अब यहां पर assignment operator यह equal नहीं है C level language में इसे equally बोलते हैं C level में इसको assignment assign करते हैं यह assign के लिए होता है यह assign के बाद आपके इसे discuss करते हैं इसके बाद आपके बाद आपके पास value बस इसमें यह तरक है initialization में, declaration में एक दो चीज़ी होती है data type और variable name और initialization में data type, variable name, assignment operator और साथ में पहरे है clear होगे अब यह जो चीज़ मैंने data type इसको हम discuss करने जा रहे हैं अब data type, that's very important data type क्या है? कि हमारे पास की style का data है जैसे कि नाम से जाहर हो रहा है आया कि जैसे अगर मार्स की तो मार्स किस तरह होते हैं आपके पास? numbers की सुरत में होते हैं, numeric होते हैं तो उसके लिए हम इस्तमाल करते हैं c-level language के अंदर integer यानि int उसके लिए एक keyword इस्तमाल करते हैं जिसे हम int होते हैं int वो किसके लिए? numeric data केगी यह आगे आपके पास numeric data केगी इसी तरह अगर हम जैसे alphabet इस्तमाल करने जा रहे हैं a grade, b grade, c grade student का आया है तो उसके लिए हम इस्तमाल करेंगी 4 c-h-a-r, 4 कहां से निकलता है? character से character value यह बहुत है यह बहुत है character नहीं यह character दूसरा है, a, b, c यह अलफा बैट्स की सुरत में जो पाया जाता है इसके लिए single mutation इस्तमाल की जाती है single mutation इस तरह से या रहा है न सर, d इस तरह से हम character को tenone करते हैं कि बहुत ही चीज़ें है जादा में टैक्स में नहीं जाना चालता चुक्के lecture फिर लंगा हो जाएगा तो इसके हवाले से या मजीड कोई कमी पेशी रह की तो इसके लिए मजीड lecture हम बना रहेंगे अच्छा खैर, यह तो हो चुक है इसी तरह अब अगर हमारे पास कोई किशारिया में वैल्यू आ जाती है जैसे 22 वटा साथ है जिसको पॉइंट जो पाई की वैल्यू है पाई यह जो है इसकी क्या वैल्यू त्री पॉइंट माल्फ हो इस तरह की वैल्यूस को स्टोर करवाने के लिए हमें एक टैटा टाइप चाहिए होता है जिसे हम कहते हैं फैक्टोरियल और सुरी फ्लोटीं पॉइंट फ्लोट उसे क्या वहते हैं फ्लोट ठीक हो गया अब यह किस प्रिए है पॉइंटिं वैल्यू के लिए जिसमें पॉइंट इसमाल हो रहे है ठीक है तो यह तो छी आपके पास डेकर टाइप्स अब हम बात करने जा रहे हैं इंपूट & आउट्पूट फॉंक्शन्स की इंपूट & आउट्पूट क्या होते हैं सबसे पहले मैं बात करता हूँ इंपुट की, जैसे कि मैंने पिछे इससे वहले डिस्कस किया था, एक लाइबरी इस्तमाल, सी लैबल लैग्विच के अंदर, अगर हम इंपुट और आउटपुट फंक्शन इस्तमाल करना चाहते हैं, तो एक लाइबरी हमें इस्तमाल करनी पड़ेगी, जैसे हम कहते हैं, hash include stdio.h, ये किसलिए है, input, output functions के लिए standard लाइबरी है, std मतलब standard, i से input और o से output और h, ये जो आपके पास .h है, ये extension है, ये header files को denote कर रहा है, ये जो आपके पास stdio.h है, ये header file है, मैं इसलिए बनी बता रहा है, क्योंकि फिर बच्चों के अवर, वो complex ना हो जाएं, तो depth में नी क्या रहे हैं, हम basic basic चिज़ें discuss कर रहे हैं, depth में आपने सीखना है, तो मेरे कुछ tutorial जो है, वो थोड़ा सा advanced जिसके बने हुए हैं, उसको आप देखने हैं, उसको आप देखने हैं, इंपुट का मतलब है, हम computer को user कुछ enter करता है, by using keyboard, ठीक है, keyboard से कुछ भी enter करके computer को देना, इस तरीकागार को हम input कहते हैं, हम C level language के अंदर input कैसे ली जाती है, वो तरीकागार ज़दा देखने हैं, हम ने ये इस्तमाल कर दिया, अब हम इस रहल हो चुकी हैं, कि हम क्या कर सकते हैं, अल्लाभ हरा करे, input function भी इस्तमाल कर सकते हैं, सबसे पहले, आप मैं इसके बाद वाइड में भी लिख रहा हूं, वाइड में, अब देखो, मैंने, क्या करना है, यूजर से कोई भी वैल्यू लेनी है, जैसे marks लेनी है, अब मैं marks को लेने के लिए पहले उसे क्या दरूँगा, इससा variable बनाऊँगा, उसकी data type जो है, इसका नाम है, marks, अब मैंने ये जो काम किया है, इसे हमने थोड़ा दिर पहले डिसकस किया, इसे क्याते है, variable declaration, ये variable declaration मैंने कर दी, चुंके मैंने user से इसके अंदर value लेनी है marks, तो मैंने इसकी data type बता दी, चुके marks आपके पास integer value निमेरिक value होती है, तो ये हमने बता दी, अब मैं लेने जा रहा हूं user से, तो यहां पर एक function इस्तमार दोता है, जिसे हम बोलती है scan f, scan f, ठीक है, अब यहां पर मैं इसके अंदर double operation इस्तमार करूँगा, जिसमें मैं एक percentage d, ये इसके उपर भी मकमल lecture है, ठीक है, ये आप जो है इसको भी देख लीजेगा, ये भी हमारे मुटक कमल डिटेव के साथ मैंने बताया हुआ है, ये क्या चीज है, ये आपने वहापन देखना है, ठीक है? अच्छा, percentage d, percentage d, क्यूंकि हमारे पास digit है, ये जो हमारे पास integer value के लिए हम चाहता रहे हैं, जबकि integer value को नीचे call करना होगा, तो हम percentage d, के जरीए से call करेंगे, ठीक है, उसके बाद, अगर हमने, chart type को call करना है, तो हम percentage c, इस्तमाल करेंगे, अगर हमें float का लेना है, तो हम percentage f, इस्तमाल करेंगे, तो ये हमारे पास कुछ है, इस्तमाल होते हैं, इस्तमाल होते हैं, यहां पर आपके पास mark का लागया, और यहां पर एक end operator है, जिससे हमें memory का address पता चलता है, कि यह किस जगा पर mark score है, उस जगा पर जाकि आपके पास value की, लेकिज आपके पास डिस्प्ले करवा देता है, अब यह आपके पास एक variable ले लिया, उसमें इस तरीका कार को हम क्या कहते हैं, input करवाना, यह इसके अंदर नहीं लिखना आपने, यह जो तरीका कार मैंने यहां पर लिखा, इसे हम input करते हैं, क्या कहते हैं, input करना, यह जो एक line में लिखी है, जिसमें user से value ली है, marks, जिसी हम क्या करते हैं, input लेना, जी, तो अब हम इसकी बात कर रहे थे, %D, यह हमारे पास format specified है, इसके उनका complete lecture जो है, वह मैंने बनाया हुआ है, लेकिन थोड़ा सा हम यहां पर डिस्कल कर देते हैं, कि यह क्या चीज़ है, अगर हमारे पास integer type का अधात है, तो इसके लिए हम format specified %B नमा करते हैं, चार के लिए %C, फ्लॉट के लिए %F, यह हमारे पास input function हो गया, इसके बाद आब हम बात करने जा रहे हैं, output functions के, output function में क्या है, यह प्रिंट करना है, hello world, तो हम क्या करते हैं, functions इस्तमाल करेंगे, function क्या है, उसका नाम printf, यह बी छोटा है, और ग्यार रखिए कि C-level language के अंदर, जो जितना भी syntax है, वो सारा छोटा लिखा जाता है, उसको lower case में इस्तमाल करेंगे, case sensitive language है, इसका मतलब है, कि इसमें, जिस तरह का code उन्होंने बनाया है, C-level language के developers ने, हमें भी बैसे ही लिखना पड़ेगा, हम अपनी मर्जी लिख कर सकते हैं, printf, यह एक function है, और function की निशानी C-level language में, कैसे पता चल रही है, इसके बाद यह समाल होता है, parent thesis, इसके अंदर हम double quotation, अब जो printf, इसके अंदर जो भी message देना है, हमें double quotation में, double quotation हमारा अपना area है, इसके अंदर जो चाहे दें, वो आपको as it screen पर display होगा, मैं यहां पर कुछ भी दे देता हूं, first करें, hello world, इसके बाद में बंक कर देता हूं, तो यह आपके पास चाह जाएगा, डिस्प्ले होगा, screen पर hello world, अगर आप dash c++ में काम कर रही हैं, तो फिर इतना सा code आपको hello world print करवा देगा, अगर आप turbo use कर रही हैं, तो उसके लिए फिर आपको एक library, और सिखनी पड़ेगी इसका नाम है, hash include, s, sorry, conio.h, यह c-o-n-i-o.h, यह इस्तमाल करनी पड़ेगी और यहाँ पर आपको देना पड़ेगा, get c-h, अब यह क्या बला है, यह एक library है, जिसके अंदर यह वाला function defined है, अगर हमने यह function नहीं इस्तमाल करते तड़कों के अंदर, तो क्या होगा, hello world, फो, इतनी minute second के लिए मतलब चलेगा और बंद हो जाएगा, मतलब हमें message display हो गई इतनी जादी से बंद चलेगा और बंद हो जाएगा, अब यहाँ पर हम यह function इस्तमाल करेंगे, कि अब हमारा प्रोग्राम उतनी देर तक चलता रहे, जब तक keyboard से हम कुछ भी enter नहीं कर देते, उसके लिए यह इतना सा function हमने यहाँ पर embed किया है, बात समझा रहे हैं, तो यह बात है, इसके लिए हमने यह library भी इस्तमाल की, clear हो गया, अच्छा, अब हम बात करें जा रहे हैं, c-level language के अंदर, selection की, अगर selection की बात की जाए, तो selection में basically condition होती है, यानि जिसमें हम condition का इस्तमाल कर सकते हैं, उसे हम selection कहते हैं, यानि के हमें, जो selection है, वो दो रजड़ दे रही होती है, यानि condition जो है, ये basically इसके अंदर condition का इस्तमाल है, वो condition हमें दो जड़ देती है, या तो वो true जड़ देती है, या fall, ठीक है, अब इसमें एक statement एक वकत में राज़ होती है, या तो true बाल ही चलती है, या false बाल ही चलती है, इसे हम selection कहते हैं, इसको हम कैसे वर करेगी, देखें, चोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं, परस करें, अगर आपकी age 18 से कम है, तो आपको message दे, कि you are not eligible, अगर आपकी age 18 से ज्यादा है, तो आपको message दे, you are adult, you are eligible for identity card, अगर identity card आप बनवाने जाती है ना, तो अगर आपकी age 18 से कम है, तो आपको eligible नहीं कहेंगे, अगर ज्यादा है तो फिर आपको कहेंगे, कि आप eligible है, for this process, तो उसके लिए एक चोटा सा प्रोग्राम बनाने जा रही है, क्या है, हमें क्या है, age लेगी है, age को हम declare दर पाते हैं, user से भी नहीं चाहते हैं, तो user से ले सकते हैं, हम खुद से भी उसको value assign कर सकते हैं, it's up to you, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, मैं चाहता हम थोड़ी सी practice होजए, input और output functions की भी, तो हम user से भी value ले ले रहेंगे, ठीक है, और साथ में variable भी declare रभाद देते हैं, तो इस तहां से आपकी practice भी होजए, चलें देखते हैं, अब हम इस्तवाल करने जा रहे हैं selection को, उसके लिए हमें एक keyword इस्तवाल करना पढ़ता है, जिसका नाम है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वो library बाला portion मैं नहीं लिकरा, मैं सिर्फ body बाला portion कर रहा हूं, body portion के अंदर क्या होने वाला है, वो मैं आप discuss देना है, सबसे पहले आपने क्या करना है, integer एक age ले देनी है, यह मैंने declare करवा किया, उसके बाद आपने क्या करना है, एक message देना है, print app, इसके अंदर वाला area अपना होता है, तो यहां पर हम लिख देती है, please, enter, यह जगा कम है तो मैं आगे यहां से ले आता हूं, age, वो जगा कम थी तुक्के आगे वो लिखा बात, ठीक है, अब इतने से काम से क्या होगा, पहली line में यह message आजेगा, please enter age, ठीक है, उसके बाद हम इसनमाल करते हैं, scan it, इसके अंदर क्या करने जा रहे हैं, percentage D, इंडीजर टाइप का है, हमने पीछे बात की थी, इसके अवाले से पार्मेट स्पैसिपायर की, तो हम आप इसनमाल करने जा रहे हैं, इसके अंदर age, इसके अड्रेस से, इसके अंदर जो है वाल्यू डाव रहा है इसकी, जो भी यूजर एंटर करेगा, अब age के अंदर गोवाल्य वैल्यू आगी जो यूजर ने एंटर की, कीबोर्ड के जादे, अब उसके ओपर हम लगा रहे हैं condition, by using it, शुरू में मेरा सवाल क्या बोचा था, कि अगर age 18 से ज्यादा है, या 18 या 18 से ज्यादा है, तो आपको रहे, you are eligible, तो condition के अंदर ही जवाब है, सवाल के अंदर ही जवाब है, क्या बात की थी मैंने, age greater than or equal to 18, यह जो मैंने इस्तावाल की हैं, यह जो है, इसका भी मैंसार ही डिटेल जो है, अपने पछे lectures के अंदर दी होई है, आप वहाँ से देख सकते हैं, हम बात करें है, age greater than or equal to 18, अगर 18 से ज्यादा है, तो क्या करें, अब यहाँ पर हम तर्मी ब्रैक्ट से सुमादा करते हैं, इसका मतलब है यह आप true वाला कोशन लिख रहे हैं, हमने शुरू बात की थी कि selection जो है, वह हमें या तो true देता है या false, अब यहाँ पर बाहर पहले पर true वाला कोशन होगा, उसके बाद एक keyword इसमाब करेंगे else, और उसके बाद हमारे पास false वाला कोशन होगा, तो यह चुक्के, अभी हमने इसको कर लिया है, तो अभी से raise करने तो एक रहता है, अच्छा, तो इसके बाद हम इसे बाद कर देती है, अब यह तो होगा true वाला कोशन, इसके बाद मैं लिखना else वाला कोशन, यानि false वाला कोशन, यह true वाला कोशन है, अब as false वाला कोशन, इसके अंदर मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैंसे लिता हूँ, you are not eligible, इसके बाद इसे मैंने बाद कर दिया, मैं चोटा सब्सक्रा का लिखा है, तो मतलब हम संजाने का यह था, कि यह आपके पास प्रोग्राम है, इसके बाद फार्द वाला कोशन होता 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 है, तो यह वो निचले, ठीक हो गया, इसे कहते हैं selection in syllable language, ठीक है, उसके बाद हम बाद करने जा रहे हैं, loop, loop, loop जैसे के नाम से ज़र है repeat होना, इसी चीज़ का बार बार चलना, loop, टीन टाइप्स की होती है, loop को हम iteration भी कहते है, iteration का मतलब बार बार राना पाना, अपने आप को बार बार कार्ट पाना, loop टीन टाइप्स की होती है, त्री टाइप्स है, इसकी, all loop, while loop, loop while loop, अब जो हमारे बार सेलेक्शन है, इसकी अगर पर्दर टाइप्स है, यह कि मैंने डडेर के साथ अपने लेक्चर्स के अंदर डिसक्स किया हुआ है, उसका जो लिंक है, वो इन्शाला मैं इस वीडियो के नीचे देदूगा, तो आप वो देख लीजेगा, उसमें मैंने ब वाकिक के बारे में जो है, आप मजीद देखना चाहते हैं, तो वो इन्शाला आप मैंने यहाम नीचे लिंक दिया हुआ है, वहां से आप देख लीजेगा, हम पहले लूप की बात कर रहे हैं, तो जाता ता जो मौसली इस्तमाल होने ले लूप है, वो आपके पास फॉर ल लूप का इस्तेमाल करते हैं, कब, जब हमें बार बार किसी चीज़ को रूपीट करना है, मैं कहता हम पांच लज्वाप पाकिस्नान प्रेट करना है, तो क्या करें हैं, लेख नदा है, इसके हमें एक वरीबल लेना पड़ेगा, लूप को चलाने के लिए जिसका नाम होग C counter, C से मतलब counter ठीक है, इसके बाद मैं loop चलाता हूँ for, ये इसका syntax है, for loop ये for basically एक function है ठीक है, इसके अंदर क्या है, c initializer अब ये चो चीज़ मैंने लिखी, ये है initializer ठीक है, इसके बाद condition आती है, c less than equal to इतनी कफा चलानी है, मैंने 5 दफा प्रिंट करवाना है, 5 दफा लिखी है इसके बाद increment ये decrement operator होता है ये क्या होता है, इसके बारे में भी हमने अपने lectures में discuss किया है यानि किसी चीज़ को बार बार repeat, increase होना ये increment operator है ये decrement operator है, ये एक value decrease करना ये चुक्कि हमें बढ़ाना है, 5 प्रिंट करना है, तो हम increment operator करेंगे, c plus plus इसके अंदर हमने क्या लिखना है, print f, पाकिस्तान, ये जो भी आप लिखना चाते हो, वो आप लिख सकते हो मिंचनाबाद, वर्षवर, जो भी आप लिखना चाते हो, मेरे सिटे का नाम है मिंचनाबाद, अब जो भी आप लिखना है, वो आप लिखोंगे, तो वो 5 दफा प्रिंट हो जाएगा, कैसे, पहले दफा जो आपके पास लूप थी, 1 थी, c1, ठीक है, अब इसे driver करके c less than equal to 5, condition क्या है, 1 है, यहां पर पहले 1 आया, 1 को जैक किया चोटा है, 5 है, बिल्कुर ठीक, 1 के अंदर एक का जाफा हो गया, 2 हो गया, और नीचे पाकिसान आपके पास लूप में प्रिंट हो गया, पहला पाकिसान आ गया, condition में दूसी दफ़ा, c class में होके क्या होगी, 2 होगी, 2 को चेक क्या है, 2, 5 से छोटा है, बिल्कुर छोटा है, आपके पास condition क्या होगी, 3, और पाकिसान आपके पास spring हो गया, फिर condition आपके पास 3 होगी थी, ठीक है, 3 जो है, वो less than 5, बिल्कुर ठीक है, यह सी क्या, आपके पास score हो गया, पाकिसान फिर प्रिंट हो गया, यह तब तक चलती रहेंगी, जब तक यह condition रॉंग नहीं हो जाती है, अब हमारे पास क्या हो गया, यह फोर हो गया, यह भी फोर, और यह हमारे पास इसका तो 5 हो जाएगा, 4 छोटा है 5 से, बिल्कुर ठीक, यह 5 हो गया, पाकिसान तब तक प्रिंट हो गया, इसके बाद, C जो है आपके पास 5 हो गया, 5 छोटा है, इक्वल है, बिल्कुर ठीक है, आपके पास पाकिसान प्रिंट हो गया, इस तफ़ा हमारे पास प्रिंडिशन 6 हो गयी, 6 यहाँ पे आई, 6, 6 less than equal to 5, बात गलत है, तो यह लोग से बहर आजाए, ठीक, अब हम लोग कर करने जा रहे हैं, जी, अब हम लोग करने जा रहे हैं, बात functions की, कि functions क्या होते हैं, तो बहुत ही आसान, बहुत ही मज़गी चीज़ है यह, और बहुत ही आसान है यह, इसको समझना भी, तो चले, functions क्या होते हैं, सबसे पहरे, मैं functions के बारे में बदातूं कि function हम इस्तमाल कर ताकि हम बार बार बहुत लंबा syntax जो है उगर हमें इस्तमाल करनी फila baba की बड़ रही है तो बार बार हमें appointment इतने की ज़रूरत नहीं है हम क्या करते हैं एक function बनाके रहुत हैं जहां पर बार बार जिसे call कर लेंगे तो हम एक function बना लिए उसको काल कर लिए अब लाइनी बेतर है कि उसको एक दफ़ा बना के रख लिया तो उसमें हमने 5 लाइने को बोड़र फर्स करें अब बजाए 5 लाइनों को हम बार बार इस्तमाल करें एक function के दरिये एक line में हमसे उसको काल कर लेंगे उसमें variable pass करवा कि उससे हम वह वहाँ ले लेंगे ठीक है इसलिए हम function इसमाल करते हैं और इसे देखते हैं आपको असानी से समझ आदेगी दो टाइप्स के function होते हैं built-in function and user defined function built-in function जैसे कि आपके पास printf, scanner यह पहले से define पर होते हैं जो developer है, scene उन्होंने पहले से define किया हुआता है हम जब functions की बात करते हैं तो हम यहां पर user defined functions की बात करते हैं जिसे user अपनी मरजी से बना सकता है तो आएं हम एक छोटा सा function बनाते हैं उससे इस चीज़ को clear करते हैं कि यह functions क्या होते हैं हम user defined function की बात कर रहे हैं जो user defined करता है function को define करने से पहले उसमें एक चीज़ इस्तमाद होती है जिसे कहते है function declaration जैसे हमने बात की थी variable declaration सेम इसी तरह आपके पास function declaration होती है जिसमें functions के बारे में बताया होता है कि इस function को मैंने आगे प्रोग्राम के अंदर इस्तमाद करना है जैसे एक movie launch होने से पहले उसका trailer आता है उसके बाद movie आती है अगर आप main से पहले इस्तमाद करने है function तो फिर आपको trailer देने की जरूरत नहीं है यानि आज ही मैंने movie launch करनी है तो मुझे trailer देने की जरूरत नहीं है अगर मुझे एक माँ के बाद या एक हफते के बाद नाच करनी है तो आज मैं उसका trailer दे सकता हूँ ठीक हो गया function को पहले क्या करना पड़ता है declave रहना पड़ता है कहां पर hash include library के बाद मैं को कमवल लाइड कोड लिखता हूँ एक sum का function मिला रहे हैं जिससे आपको इस इसकर कमवल information मिल जाएगे hash include stdio.h यह आपके पास library आगे इसके बाद हम functions को initialize करवाएंगे function को declare करवाने से पहले function की data type और उस में इस्तमाल होने वाले parameters जैसे trailer में क्या होता है? movie के अब जाने के काम करनेवाले hero और events के बारे में बताया जाता है same like that आपके पास functions में क्या होता है? function में इस्तमाल होने वाले parameters या लाइबल्स के बारे में बताया जाता है functions के बारे में हम बना रही हैं सामका function हमने ये function का नाम देखिया इसमें हमने इसमाल किया दो variable है इनका नाम है a और int b ये दो variable इसके अंदर इसमा यहाँ पर एक बाद मैं देख रहा हूं कि मैं इसे चलिद कर रहा हूं मैंने थोड़ी दिर पहले एक बात कही थी कि functions को तो terminate नहीं करते साथ एक बात और भी कही थी अगर आप तो याद हो कि body के अंदर functions को terminate नहीं करते body के अंदर ये body नहीं है ये body से बाहर हो था चीप है बॉडी के अंदर फंक्शन को टर्मिनेट हम नहीं करते हैं वाइट में यहां पर हमने हमारा में पॉर्शन है यहां किया सुप्तिहाल है हमने दो वैलिबल देने हैं यूजर से उसकी वैल्यू देनी है उसके उपर प्रोसेस करवाने के लिए हम फंक्शन के बार चले जाएंगे फंक्शन हमें वह काम करके अपनी वैल्यू जो है वह रिटर्न करवा देने हैं कैसे बेखेंगे जी सबसे पहले हम ही क्या करना है दो वैल्यूपल लेने हैं पर्संटेज लिए जाएंपल लें जाएंगे अविश्टा इसमाल के तो छोटा ही लिए उगा इसके बाद सेवी सीट को बेंदबाला प्रेट करने वाला हम परसंटेज इस लीस माल रहे हैं चुकि यह आपके पास डिजर टाइब का है यह आपके पास एंड टू यह शिफ्ट के साथ इस्तमाल कर सकते हैं यह इस एड लगेटर को यह उपर आपको नज़र आधा होगा कीबॉर्ड की अच्छा इसके बाद आपके पास अब हम नहीं क्या रहता है इनके इनको साम करना है अब हम इसके बार बार पॉर्शन बार में करेंगे यहां पर अब हम फंक्शन वाले पॉर्शन में चले जाते हैं फंक्शन इसका नाम है साम की अंदर पहले हम दो बैल्यू दे लेते हैं नापान और नापू जो आईए हम पूस्त को दे लेते हैं एन वान और एन टू इसको देनी है अपाम नहीं अब इसका पास अब यहां पर अए विए कॉूर्षन का फंक्शन का की घरनाएं वाइड बाद बनाते हैं इसके अंदर नहीं यह जो म३ honest Part 2 कैसे इसन आ मने इसका हम इसपाली यह एक पिए इस्टर्गी अज transfer कॊंसा फ्राबर किया यह इसी नाम से गलाना है जिस नहीं का कि ठीक हो कि इसके बाद अब यहां पर क्या हो रहा है एक हमें और वैरियेबल लेना पड़ेगा जिसका नाम है आपके पास सम या हम सम ना लें अब आपके अब आपके पास प्रिंट आपके पास और प्रिंट आपके पास पर संटेज डीक और यहां पर इसे काल कर लेंगे इसको हम प्रोज किया और यह आपके पास हो गया function अब यहां पर जो भी प्रोसेस होगा जो भी values N1 और N2 के पास आई फर्स करें यूजर ने N1 में value दी 5 और यहां पर दे दी 6 अब 5 और 6 इदर आए यानि इन्हों ने अपनी value दे दी इसको यहां पर एक add का function होना रहा था इस इसके अंदर value है 6 जमा क्या हो रहा ग्यारा ग्यारा add में आए परसंटेंडीर के अजरिये से यहां पर ग्यारा कुक हम ने काल करके display कर आदिया जो आपकी सब्सक्राइब इस वक्त शो हो जाएगा तो उमीद करता हूँ कि आज का यह आज का tutorial आपके लिए काफी सारा helpful इसके बारे में निस्क्स किया इसको और वास लेवल पे विप्रैक्टिकल आप करना चाहते हैं तो हमारे complete tutorial जो है वो बजूद है एक से लिए का बाराट का tutorial जो मैंने बनाए हुए है उसके जरी के आप सीख सकते हैं तो मिलते हैं अपने नए टॉपी के साथ तब तक के लि आप